नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड मुक्ति मोर्चा का अधिवेशन 18 दिसंबर को। राज्य में सत्तारूढ़ झारखंड मुक्ति मोर्चा अपने जनाधार को और मजबूत करने की कवायद में जुटा है। बता दें, पार्टी का बारहवां केंद्रीय महाअधिवेशन 18 दिसंबर को राजधानी रांची में प्रस्तावित है। शुक्रवार को मुख्यमंत्री hemant Soren कार्यक्रम स्थल पर तैयारियों का जायजा लेने पहुंचे। बता दें, इस अधिवेशन में 700 पार्टी पदाधिकारी मौजूद रहेंगे। इनमें नई केंद्रीय समिति की घोषणा होगी। इसके साथ ही राजनीतिक प्रस्ताव पारित किया जाएगा। कार्यक्रम स्थल पर तमाम तैयारियां पूरी कर ली गई है। सुबह से ही यहां लोगों के पहुंचने का सिलसिला शुरू हो जाएगा। रांची व आसपास के इलाके में उत्तर भारत से पहुंच रही बर्फीली हवा ने ठंड बढ़ा दी है। हालांकि रांची के न्यूनतम तापमान में बुधवार की अपेक्षा वृद्धि हुई है। बता दें, रांची में गुरुवार को न्यूनतम तापमान 11.7 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया, लेकिन रांची से सटे कांके में 24 घंटे में पारा 2.3 डिग्री सेल्सियस गिर गया है। बता दें, गुरुवार को कांके का न्यूनतम तापमान 5.2 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। मौसम विभाग से मिली जानकारी के अनुसार सुबह में कोहरा व धुंध के बाद आसमान मुख्यतः साफ रहेगा। मौसम विभाग ने 20 दिसंबर से न्यूनतम तापमान में और कमी होने का संकेत दिया है। इससे मौसम में फिर से बदलाव हो सकते हैं। जेपीएससी अध्यक्ष को बर्खास्त करने की मांग। झारखंड विधानसभा में शुक्रवार को विपक्षी दल भाजपा जेपीएससी मुद्दे पर hemant Soren सरकार पर हमलावर है। बता दें, बीजेपी विधायक सदन में हंगामा कर रहे हैं और वे जेपीएससी पीटी रद्द करने, सीबीआई से जांच कराने और जेपीएससी अध्यक्ष को बर्खास्त करने की मांग कर रहे हैं। बता दें, बिजली और बेरोजगारी का मुद्दा भी छाया रहा। झारखंड विधानसभा में जेपीएससी पीटी, बिजली और बेरोजगारी के मुद्दे पर बीजेपी विधायक हंगामा किए। मामला विधायक विनोद सिंह भी जेपीएससी पीटी को लेकर सदन के बाहर धरने पर बैठे थे। बता दें, सत्र शुरू होने से पहले बीजेपी विधायक जेपीएससी मुद्दे पर धरना पर बैठे। इस दौरान बीजेपी विधायक बिजली और बेरोजगारी के मुद्दे पर भी धरना पर बैठे थे। झारखंड में पिछड़े को 27 प्रतिशत आरक्षण। राज्य में पिछड़ी जातियों को 27 प्रतिशत आरक्षण देने के मुद्दे पर उठाए गए सवाल पर सरकार की ओर से कहा गया है कि इसकी प्रक्रिया चल रही है, शीघ्र ही इसे पूरा कर लिया जाएगा। ओबीसी को आरक्षण का सवाल मानसून सत्र में भी उठाया गया था। उस वक्त सरकार ने आश्वासन दिया था कि ओबीसी की जो जातियां सूची में छूट गई है उन्हें सूचीबद्ध किया जाएगा। बता दें, ओबीसी को आरक्षण देने का मुद्दा वर्षों से पड़ा हुआ था, लेकिन अब इसे जल्द ही निपटाया जाएगा। इसके लिए समिति का गठन भी जल्द किया जाएगा। इस आश्वासन के जवाब में सरकार ने शीतकालीन सत्र में प्रक्रिया जारी रहने की बात कही है।
शिक्षक नियुक्ति में उम्र सीमा में छह साल की छूट। राज्य में प्राथमिक व मध्य विद्यालय में शिक्षकों की नियुक्ति में अभ्यर्थियों को उम्र सीमा में छूट दी जाएगी। बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा नियुक्ति नियमावली में बदलाव किया जा रहा है। जितने वर्ष बाद नियुक्ति होगी, अभ्यर्थी की अधिकतम उम्र सीमा में उतने ही वर्ष की छूट दी जाएगी। वहीं पारा शिक्षकों के लिए नियुक्ति की अधिकतम उम्र सीमा संतावन वर्ष निर्धारित की गई है। बता दें, प्राथमिक व मध्य विद्यालय में शिक्षक नियुक्ति में पूर्व की भांति पारा शिक्षकों को पचास फीसदी आरक्षण दिया जाएगा। राज्य में प्राथमिक व मध्य विद्यालय में शिक्षकों की पिछली नियुक्ति वर्ष 2015-16 में हुई थी। नई नियुक्ति के लिए नियमावली में संशोधन को शिक्षा मंत्री की सहमति मिल गई है। Phulo Jhano medical college and hospital में डॉक्टर्स की कमी दूर होगी। दुमका विधायक बसंत सोरेन ने रांची में मुख्यमंत्री hemant Soren से मिलकर उपराजधानी दुमका के फूलो झानो मेडिकल कॉलेज अस्पताल की कमियों एवं आवश्यकताओं के प्रति ध्यानाकृष्ट कराया है और इस दिशा में पहल करने का अनुरोध किया। बता दें, विधायक बसंत सोरेन ने उन्हें अवगत कराया है कि पिछले दिनों उन्होंने दुमका प्रवास के क्रम में फूलो झानो मेडिकल कॉलेज अस्पताल के निरीक्षण के क्रम में पाया था कि वहां आकस्मिक घटना, दुर्घटना अथवा गंभीर स्थिति में तत्काल इलाज के लिए विशेषज्ञ चिकित्सकों की कमी है। सिविल सर्जन द्वारा भी उन्हें अवगत कराया गया है कि इस मेडिकल कॉलेज अस्पताल में पोस्टमार्टम के कार्य के लिए विशेष चिकित्सकों की कमी है। उन्होंने मुख्यमंत्री को अवगत कराया है कि चिकित्सा कर्मियों की कमी भी बेहतर चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराने में कई दफा बाधा बनती है। उन्होंने मुख्यमंत्री से पहल करते हुए यहाँ दो रेडियोलॉजिस्ट तथा पोस्टमार्टम के कार्य के लिए एक विशेषज्ञ चिकित्सक तथा चिकित्सा कर्मी का पदस्थापना करने का अनुरोध किया है। सहाय योजना के जरिए नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में हेमंत सरकार ठोकेगी आखिरी कील। एक करोड़ के इनामी व माओवादी पोलित ब्यूरो के सदस्य प्रशांत बोस उर्फ किशन दा उर्फ बुढ़ा की गिरफ्तारी के बाद से ही राज्य में किसी अप्रिय घटना को अंजाम देने की साजिश में जुटे नक्सलियों के मंसूबों को पूरी तरह ध्वस्त करने की मंशा में झारखंड की गठबंधन सरकार आगे बढ़ रही है। बता दें, इस दिशा में पहली बड़ी योजना सहाय सबके सामने आ चुकी है। इसके जरिए राज्य के नक्सल प्रभावित पाँच प्रमुख जिलों के सत्तर हजार से ज़्यादा किशोरों युवकों को विभिन्न खेलों से जोड़ा जाएगा। मुख्यमंत्री hemant Soren का मानना है कि अगर युवा सही रास्ते पर चल पड़े तो पहले से ही आखिरी सांसें गिन रहा लाल आतंक झारखंड की धरती से खत्म हो जाएगा। हर महीने के तीसरे शनिवार को स्कूल बंद। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव राजेश शर्मा ने स्कूलों में शिक्षकों के एक घंटा अतिरिक्त रहने की बाध्यता खत्म करने का आश्वासन दिया है। उन्होंने यह आश्वासन उनसे मिलने पहुँचे अखिल झारखंड प्राथमिक शिक्षक संघ के प्रतिनिधिमंडल को दिया। इसके साथ ही माह के तीन शनिवार को पूर्ण कार्य दिवस होने और हर महीने के तीसरे शनिवार को शिक्षकों को और बच्चों के लिए पूर्ण अवकाश रखने पर शिक्षा सचिव ने सहमति दे दी है। उन्होंने इससे संबंधित आदेश शीघ्र जारी करने का आश्वासन दिया है।
दस दिनों के भीतर साढ़े तेरह लाख बच्चों का बैंक खाता खोले बैंक। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने राज्य के सरकारी स्कूलों में नामांकित बच्चों के लगभग साढ़े तेरह लाख बच्चों का बैंक खाता नहीं खुलने व पोशाक तथा अन्य लाभ में डीबीटी नहीं होने के मामले को गंभीरता से लिया है। बता दें, दस दिनों के भीतर सभी वंचित बच्चों का बैंक खाता खोलने का निर्देश दिए हैं। शिक्षा सचिव राजेश शर्मा के निर्देश पर झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद की निदेशक किरण कुमारी पासी ने इसे लेकर एचडीएफसी बैंक की रांची स्थित मुख्य शाखा के वरीय उपाध्यक्ष अभिषेक कुमार को पत्र लिखा है। उन्होंने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों व जिला शिक्षा अधीक्षकों को भी बैंक से समन्वय कर इसे सुनिश्चित करने का टास्क सौंपा है। झारखंड में कोरोना के उन्नीस नए केस मिले हैं, जबकि चौदह मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 135 है। भारत में चौहत्तर सौ सैंतालीस नए केस मिले हैं, जबकि अठहत्तर सौ छियासी मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चौरासी हज़ार तीन सौ अस्सी है। झारखंड में 2025 तक टीबी मरीजों की संख्या में 80 प्रतिशत व मौत में 90 प्रतिशत कमी लाने का लक्ष्य है। केंद्र सरकार ने वर्ष 2025 तक टीबी मरीजों की संख्या में 80 प्रतिशत कमी लाने का लक्ष्य रखा है। इसी तरह टीबी से होने वाली मौत में 90 प्रतिशत की कमी लाना है। हालाँकि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में वर्ष 2030 तक इसे प्राप्त करना है, लेकिन केंद्र सरकार ने पाँच साल पहले ही इसे पूरा करने का लक्ष्य रखा है। बता दें, इस लक्ष्य को समय पर प्राप्त करने में राज्य सरकार भी जुट गई है। टीबी के कारण मरीजों द्वारा जाँच एवं इलाज में किए जाने वाले खर्च को शून्य स्तर पर लाना है। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए सभी उपायुक्तों को टाइमलाइन के साथ टास्क सौंपते हुए टीबी मरीजों की पहचान के लिए अभियान चलाने तथा कार्य योजना बनाकर टीबी उन्मूलन की दिशा में काम करने को कहा है। झारखंड में 2022 जून तक शुरू हो जाएगी बीएसएनएल की 4G सेवा। झारखंड के सभी जिलों में बीएसएनएल की 4G सेवा साल 2022 के जून माह तक शुरू हो जाएगी। अभी छह जिलों में बीएसएनएल की 4G सेवा चालू है। इनमें लोहरदगा, सिमडेगा, पलामू, गढ़वा जिले शामिल हैं। बाकी जिलों में बीटीएस अपग्रेडेशन के लिए जरूरी इक्विपमेंट का ऑर्डर दे दिया गया है। यह बातें शुक्रवार को बीएसएनएल के मुख्य महाप्रबंधक के के सिंह ने संवाददाता सम्मेलन के दौरान कही है। ई श्रम पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन के लिए लगेगा कैंप। मनरेगा मजदूरों का ई श्रम पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन के लिए राज्य के सभी प्रखंडों में कैंप लगाया जाएगा। बता दें, मनरेगा आयुक्त राजेश्वरी बी ने शुक्रवार को इससे संबंधित आवश्यक दिशा निर्देश सभी परियोजना पदाधिकारियों को दिया। ऑनलाइन बैठक में मनरेगा आयुक्त राजेश्वरी बी ने कहा कि ई पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन के लिए प्रखंड स्तरीय टास्क फोर्स की बैठक करें और ज़्यादा से ज़्यादा मजदूरों का रजिस्ट्रेशन सुनिश्चित कराएँ।
साहिया, रसोईया, सेविका, मनरेगा कार्ड होल्डर के साथ साथ पीडीएस डीलर का भी पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कराए। साथ ही असंगठित क्षेत्र का हर मजदूर जो अर्हता रखता है उसका पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कराए ताकि भविष्य में उसे विभिन्न सरकारी योजनाओं का लाभ मिल सके। राज्य में निजी विश्वविद्यालय की स्थिति ठीक नहीं, राज्यपाल। राज्यपाल रमेश बैस ने कहा कि शिक्षा को व्यवसाय के रूप में कतई नहीं लेना चाहिए। छात्र हित में ऐसी शिक्षा व्यवस्था का कोई औचित्य नहीं है। उन्होंने कहा कि आश्चर्य व दुख का विषय है कि हमारे राज्य में स्थापित निजी विश्वविद्यालय यूजीसी व सरकार द्वारा निर्धारित मापदंडों को पूर्ण नहीं कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि यूजीसी की अनुमति के बिना निजी विश्वविद्यालय द्वारा विभिन्न कोर्स प्रारंभ कर विद्यार्थियों को डिग्री वितरित कर दी जाती है। ऐसा कर वे सिर्फ विद्यार्थियों के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। राज्यपाल ने शुक्रवार को राजभवन में राज्य के विभिन्न निजी विश्वविद्यालय की शैक्षणिक व प्रशासनिक गतिविधियों की समीक्षा की। साइकिल का टेंडर फिर रद्द, अब मिल सकती है बच्चों को पैसा। राज्य के अंदर सरकारी स्कूल की आठवीं क्लास में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं को साइकिल देने के लिए कल्याण विभाग की ओर से निकाला गया टेंडर रद्द कर दिया गया है। बता दें, यह टेंडर तीसरी बार रद्द किया गया है। इस बार भी आठवीं के करीब साढ़े तीन लाख छात्र छात्राओं को साइकिल उपलब्ध कराने के लिए एक ही कंपनी ने टेंडर डाला था। छात्र छात्राओं को 122 करोड़ की साइकिल दी जानी थी। अब संबंधित छात्र छात्राओं को साइकिल की जगह राशि दी जा सकेगी। बता दें, छात्र छात्रा इससे खुद साइकिल खरीद सकेंगे। सूत्रों की माने तो कोहिनूर नाम की कंपनी ने तीनों बार टेंडर डाला। इसके अलावा किसी और कंपनी ने टेंडर नहीं डाला। साइकिल निर्माण करने वाली बड़ी कंपनियों और किसी दूसरी कंपनी के नहीं आने से भी टेंडर को रद्द किया गया है। नक्सल प्रभावित परिवार के युवक युवतियों का आईटीआई में एडमिशन करा रही पुलिस। झारखंड के नक्सल प्रभाव वाले 16 जिलों में हिंसा से प्रभावित परिवारों के राहत और पुनर्वास के लिए सरकार ने पहल की है। बता दें, प्रभावित परिवारों के युवा सदस्यों को रोजगार परक तकनीकी शिक्षा दिलाने पर सरकार की योजना शुरू होने वाली है। बता दें, सरकार के श्रम विभाग के सचिव ने नक्सल हिंसा से प्रभावित परिवार के युवक युवतियों को जिला में स्थित औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों आईटीआई में नामांकन कराने का फैसला लिया है। आयुष्मान में इलाज के बाद झारखंड के निजी अस्पतालों को नहीं मिल रहे पैसे। झारखंड आरोग्य सोसाइटी के पास निजी इंश्योरेंस कंपनी का लाखों रुपए जमा है, लेकिन निजी अस्पताल मरीजों का इलाज करने के बाद भी चार साल से पैसा मिलने के इंतजार में हैं। बता दें, इलाज का पैसा नहीं मिलने पर कई निजी अस्पताल आयुष्मान योजना में रुचि नहीं दिखा रहे। अस्पताल संचालकों का कहना है कि इलाज में उनके द्वारा इस उम्मीद में पैसा खर्च किया गया था कि कुछ समय बाद बीमा का क्लेम मिल जाएगा।
टीटीपीएस की दूसरी यूनिट से उत्पादन शुरू। पहले बकाया भुगतान को लेकर और फिर बारिश के चलते कम कोयला उत्पादन से उत्पन्न कोल संकट से जूझते हुए आखिरकार झारखंड सरकार की अति महत्वपूर्ण लोक उपक्रम तेनुघाट थर्मल पावर स्टेशन की महीनों से बंद पड़ी दूसरी यूनिट से शुक्रवार को उत्पादन शुरू हो गया है। बता दें, यूनिट एक को शुक्रवार की सुबह चार बजे लाइट ऑफ किया गया, जिससे दोपहर साढ़े बारह बजे के करीब उत्पादन शुरू हो गया। इस प्रकार अब प्लांट की दोनों यूनिट से उत्पादन हो रहा है। गुमला में भीषण सड़क हादसा। गुमला शहर से पाँच किलोमीटर दूर लोहरदगा गुमला मार्ग पर खटवा नदी के समीप शुक्रवार की शाम भीषण सड़क हादसा हुआ है। बता दें, बोलेरो ने ऑटो को जोरदार टक्कर मारी। इस हादसे में ऑटो में सवार एक ही परिवार के वृद्ध व्यक्ति सीताराम उरांव और तीन वर्ष का मासूम बच्चा अभिषेक उरांव की मौत हो गई, जबकि हादसे में आठ लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। घायलों का इलाज गुमला सदर अस्पताल में चल रहा है। जवाहर नवोदय विद्यालय पूतो कोडरमा में वर्ग छः में एडमिशन को लेकर फर्जीवाड़ा का मामला संज्ञान में आने के बाद पाँच सरकारी विद्यालयों के प्रभारी प्रधानाध्यापकों पर कड़ी कार्रवाई की तैयारी है। बता दें, इन प्रभारी प्रधानाध्यापकों पर फर्जी तरीके से स्टूडेंट का स्कूलों में नामांकन कराने का आरोप है। डीसी के निर्देश पर डीईओ ने सभी से स्पष्टीकरण मांगा है। संतोषजनक जवाब नहीं होने पर एफआईआर की कार्रवाई की बात कही गई है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाएं, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.